हाई गाईस वेलकम टू अनदर वीडियो आज की इस वीडियो में हम लोग है लोग के निर्माड की तीन वीडिया देखेंगे हांस डिकर अपक्रिया फिंकल स्थिन अपक्रिया और स्वाड्स अपक्रिया जैसा कि आप थंदल से देख पा रहे होंगे इन इस वीडियो में अध्धन करेंगे और इनका का यह काम होता है तो और कर आको हमने सब से पहले ईडियो में बताया था है है यह अलकिन के प्रप्रेसिन के पहले व् haraur में बताया था कि है consommation पो इन पांस तरीकों से कर सकते हैं कि आपका मिलकेन से कि आल्कीन से और आलकोहल और हान्स जिकर गांके क्षिण ओर हेलोगे速- इन दोनों विद्धियों का आध्यम अद्धन करेंगे और इन तीनों यो का अध्यम हम लोगों ने अपने पिछलीडियो में किया है तो आएए देखते हैं हांस डिकर अपक्रिया क्या होती है यह सबसे पहले धान रखने वाली बात एक यह है कि सिर्फ ब्रोमो एलकेन के निर्माद में प्रोप्त की जाती है जब कोई को सिल्वर कि सिल्वर एलकेनोइट लिया जाता है और कार्बन टेट्राकलोराइट की उपस्थिती में कार्बन टेट्राकलोराइट की उपस्थिती में ब्रोमीन गैस से अपक्रिया कराने पर हमको कार्बन डायाकसाइट तथा कार्बन डायाकसाइट जैसे था सिल्वर ब्रोमाइट तथा ब्रोमो एलकेन का ट्राप्त होती है जैसे हमारे पास यह है सिल्वर एलकेनोइट और इसकी जो है हम ब्रोमीन गैस से अपक्रिया करा दें और कार्बन टेट्राप्लॉराइड की उपस्तिति में तब क्या प्राप्थ होगा हमको और यार प्लस कार्बन डियाक्साइड गैस और एजी क्लियर देखिए जो यह सिल्वर एलकेनोइट है यह देखिए कैसे प्राप्थ होगा जब आप कार्बोक्सिलिक एसिल ले लेंगे इसको बोलते हैं साल्ट आप इसका जो निर्माण होगा वो किस तरीके से किया जाएगा आपको कार्बोक्सिलिक एसिड ले लीजिए और उसका सिल्वर हाइड्रॉकसाइड से जब आप रियक्शन कराएंगे तब क्या हो जाएगा प्रकार हो जाएगा अब यह क्रिया पहले आप कार्बोक्सिलिक एसिड ले लीजिए और उसका सिल्वर हाइड्राक्साइड से अपक्रिया कराएंगे तब आपको यह क्या प्राफ्ट हो जाएगा कि शिल्वर कि एलके नॉइट ले दिजिए इसे फैटी साल्ट भी बोलेंगे फैटी साल्ट कि अलके नॉइट हो जाएगा और यह क्या है फैटी साल्ट हो जाएगा कि लिए अब देखो अगर इस अपक्रिया को हों देखें कैसे होगी कैसे संपन हुई होगी देखें आपके कि अग्या कि इस सिल्वर एलके नुएट आप ब्रोमिन गैस लेली जा पर कि यहां से क्या प्राप्त होगा कारबन को कि आपकागे बंगा करबन कि जो यह रहा और यह आपका टूट कर क्या बना लेगा एजी आप यह बिया सिल्वर भर्रोमाइट और यह आपका इतना बचा हुआ पार्ट क्या हो जाएगा ब्रोमो एलकेंथ इस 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 तो उमीद है आपको यह प्रिया समझ में आई होगी इसके कुछ एक्जाम्पल्स देखते हैं इसके एक्जाम्पल्स जैसे आपके पास यह आपके पास क्या है इसका क्या नाम हो जाएगा सिल्वर प्रोपेनोइट इसका क्या नाम हो जाएगा सिल्वर प्रोपेनोइट हो जाएगा और ब्रोमिन गैस से इसकी रियक्शन करा देंगे तब देखो क्या हो जाएगा यह सिस्ट्री सिस्ट्व और यह ब्रोमिन इसके साथ हो जाएगा और कार्बन डायक्साइड गैस रिलीज होगी और क्या हो जाएगा एजी ब्यार इसमें इंट्रेस्टिंग सी बात आपको यह याद रखनी है कि इस अपक्रिया के दुरान कार्बन की में चेन में कार्बन की में चेन में कार्बनों की संख्या क्या होती है डिक्रीज होती है मतलब डिसेंट हो जाते हैं कार्बन नंबर क्या हो जाते हैं कम हो जाते हैं जैसे देखिए यहां पर में चेन में कितने कार्बन आपके पास बच्चे हैं 12 क्योंकि यहां पर कार्बन डायक्साइ थे व्र्ट करनी होगी तब वहां पर इशन के रट ही अलग योगदान होगा वहां पर यह क्रिया इमपॉर्टेंट के लिए कि पास कि अगर हम क्रिया विधी देखने के कोशिस करें मेकनिजम देखे इसकी क्रिया बिद्धी देखनी येक्शन क्या थे आपके पास कि अगरौमीन प्कार्वण। टेटरा क्लॉराइट की पस्थित में तो क्या बना रहा था और यार प्लस कारवण। आपके पास आप एक बात देखें यह क्या है साल्ट है और इस पर प्लस चार्ज मालीकूल होगा वह भी प्लराइड हो जाएगा और इस पर प्लस चार्ज पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा उससे क्या होगा कि यह हो जाएगा लग और यह ब्यार के साथ एड़ हो जाएगा और यह अब यह जो कंपाउंड है इसके क्या होगा इसका अगर देखा जाए तो कुछ इस प्रकार का होगा और यहां पर करबन टेट्राप्राइट प्रज्जंस के कारण कारण इसमें क्या होगा यह इसमें होमोलिटिक फिजन होगा क्या हो जाएगा इसमें हो में हो जाएगा कि सम्विदलन हो जाएगा और इसमें क्या आप और यह भी आप अब देखें इसमें यह क्या होगा यह अन बैलेंस हो जाएगा अनस्टेबल हो जाएगा यह कंपाउंड इतना इसमें भी क्या होगा इसमें बात क्या होगा यह इसमें भी बॉन तोड़कर होम्य लिट्ग сок करके और यह कंपाउंड इतना अलग हो जायेगा और यह क्या और प्रasmand this अब बाहर हो जाकर जो अब यह अज़ोगा फिरेटकल है यह दोनों मिलकर ब्रोमो एलकेन का दिनमाड कर देंगे ब्रोमो एलकेन का उम्मीद है आपको इस समझ में आये होगी आए हम आपको इसको फिर से साल्ट किर्यावदे में रहें देखा कि एक तरीक का है साल्ट कि में यहाइन हो गे इसकी पॉलरीटि के कारण सिल्वर ऐलके पॉलराइटि के कारण ब्रुमीन ग्रोमिन पर पार्सल पॉसीव चारज आ जाएगा इसके कड क्या होगा फिर जब पॉसिटीव निगिटीव चारज आ जाएगा और यह आपका यह compound बचेगा अब इसमें क्या होगा और यह वाला जो और होगा हो मोटें के यहां पर इस इस इस्ट्यवल के कारट कोई भी प्रेडिकल होता है वो जेनरी अनिस्टेबल ही होता है इसमें क्या होगा फिर यहां पर होगा होमिलेटिक फिजन होगा यह compound इतना अलग हो जाएगा carbon dioxide के format पे और आप अलक्यल का कोई TH अपने हम अधिकल में इतना याद रखना है कि इसकी पिरियाविधी में तो मेडियेट कंपाउंड आ रहा तो माध्रमी की अभीक आ रहा तो क्या रहा था कोई एलकिल फीरेड कल आ रहा था और दूसरी बात आपको यह याद रखना है कि इसका अगर जब हम इस रियक्शन को संपन कराएंगे तो इसके कार्बन के में चेन में कार्बन के में चेन में जो कि नंबर आफ कार्बन होंगे क्वान क्या जाएंगे क्योंकि एक कारबंच होगा काबन डायक्साइट sachs के सूमें बाहर हो जाएं अमीद है आपको यह रिक्शन समझमें इसी क्रिया विदेगे अब अगली हम किर्या विधी देखेंगे अगली अब करिया एक्षेंगे ऑधा रिशेंगे हेँ दियुक्ति हाइलोजन एक्षेंज विधी में दो प्रेया होगी नेम्ट रियक्षिन दोनों और नेम ड्यक्षिन ओने एक अलग sig सिग्मेंट बना लिजिए उसमें आप इनको लिखा करेंगे तो ज्यादा क्योंकि और गनिक केमेश्टी में रियक्शन की एक स्पेसिफिक वैलू होती हो हमेशा इंपॉर्टेंट ही मानी जाती है तो हाइलोजन फ्लोरो एलकेन का फॉर्मेशन करना होगा तो स्वार्स रिक्शन का यूज़ करेंगे है उम्मीद है आपको बात है समझ में आ रहे होंगी फिंकल इस्टेंट रियक्शन जो होगी उससे क्या होगा हमको एक्स्कुलूजीव मेथड यह है किसका आयोडो एलकेन के दिर्माल का और जो स्वार्स रिक्शन होगी वह मेथड किसका है एक्स्कुलूजी मेथड फार्प्रप्रेशन आफ फ्लोरो एलकेन अब हम एक एक करकें सभी अपक्रियाओं को देखेंगे सबसे पहले हम लोग देखेंगे फिंकल इस्टेंट रियक्शन को फिंकल इस्टेंट इसमें हैं फिंकल की ऐसे में हेट्जन जू होगा इसका एक्चेंच किया मतलब इसका मतलम को हमारे पास है molar-ज local का होगा आँ तो प्लूरील लगाओ या तो जया होगा अब इसका क्या किया जाए ए एन ए排क्शन किरा दिया और ऐसी टोन के प्रिंसमें तब यह हो जाएगा इने एकस बाहर हो जाएगा और यह आई जो है आर के साथ जूट जाएगा और यह क्या बना ले अगदा यह दो इस जिस बिढ़ होंगे जो भी हम है क्लोरीन या बुरूमिन देखिए आप पश्री वीडियो में भी देखे होंगे जो भी हम हेलोलकेन प्राप्ट कर पा रहे थे, क्लोरोलकेन और ब्रोमोलकेन बहुत ही आसानी से प्राप्ट कर पा रहे है, आयोडोलकेन इतनी जल्दी से प्राप्ट नहीं भी हो रहा है, क्योंकि अगर प्राप्ट हो भी रहा है, तो उसकी रियक्शन्स डिवर्सपल हो जा तो जो जब ऊपक्रियास को व्हा रही थे तो उसको र् Mage के लिए क्लोरोईंके या प्रॉमोई एलके ने उसको क्या कर यह सोडियम और एक्षन करका चेशेन गार जाएगी एक्षिन हो जाएगी अब आप एक बात याद रखें जहां पर एन आई की जगा अगर आप नबी आर ले ले तब भी एक्षिन कंप्लीट नहीं होगी क्योंकि यह जो एन आई है यह एसी टोन में यह एसी टोन में सॉलिवल है और यह एक एक आर्गनीक और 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 नोन पोलर होते हैं या उन्हें समझ लिजे कि जो बॉंडिंग होती है वह कोवैलेंट बॉंड होता है अब इन दोनों में देखा जाए कोवैलेंट बॉंड ज्ट जादा होगी तो सोडियम आयोडाइड में होगी सोडियम रवाइड में कम होगी क्योंकि इसका कोवैलेंट करेक्टर कम होगा वह इसलिए क्योंकि ब्रॉमीन की अलक्तो नेगेटिविटी आयोडीन से ज्यादा होती है इसलिए जो होगा इसमें सम्थिंग कोवैलेंट करेक्टर होगा लेकिन इसके compare में कम होगा अता यह reaction जो है नहीं होगी और जो sodium iodide लिया जाएगा उससी reaction हो जाएगी क्योंकि इसमें covalent character पाया जाने के कारण यह acetone में dissolve होता है क्योंकि dissolve like dissolve same nature के जो compound होंगे वह हमेशा dissolve हो जाएगे जैसे अगर कोई covalent character compound है मतलब जिसमें के अंदर non-polarity है तो non-polar में non-polar dissolve हो जाएगा और polar compound में polar compound dissolve हो जाएगा अब यह नहीं हो पाएगा तो इसलिए reaction आगे process ही नहीं करें क्योंकि जब dissolve नहीं होगा आइंस नहीं बनेंगे तो फिर change क्या होगा कुछ भी नहीं इसमें change होने वाला है कोई एक्षेंज ही नहीं हो सकता है और इसके ions बनेंगे तब यह क्या होगा इसके जब ions बन जाएंगे तो nax बाहर हो जाएगा और ry जुड़ जाएगा क्या बना लेंगे इसके अग्जांपल इसके देखते हैं कुछ इसके अगर हम कुछ एक्जांपल देखें एक्जांपल के तौर पर जैसे हमारे पास क्लोरो इठेन है और सोडियम आयोडाइड है धान रहे यहां पर एसी टोन की प्रिजंस में एरिक्शन होगी क्लिए और करने क्या होगा निस यह बाहर हो जायाएगा से सी अश्टी और आई प्लस यह लिए यह देखें हम को क्या प्राप्त होगा आयोडो एलके भडार्च सोरी अग्या है क्या प्राप्त हो गया आयोडो एथेन उम्मीद है आपको चीजे समझ में आ रही हूँगी और ध्यान रगना जो जब भी कभी आपसे आप पूछ रहा हो कि आप से पूछ रहा हो कि आपका सकते हैं कि कैसे कर सकते हैं उसको या उसका निर्माड कीजिए तो आपको क्या करना है कि कोई भी गिवन कंपाउंड दीजो फिर फिंकलिस्टिंट लगा कि उसको आप आयोडियो एलकेन बें कर सकते हैं अब इसके बाद अगली जो रियक्षिन होगी वह है स्वाट्स रेक्षिन इसलिए है इसलिए हो जाता है क्योंकि यह एक लहता मैथ्ट ऐसा है जिससे और फ्लॉरोरोइलकिन प्राप्त कर आप पीछे जितने भी करण से आप देखें होंगे जितने बी वीडियो देखें होंगे आप सारे वीडियो को चेकाउट कर लीजेए उसमें आपने कहीं बहुत ज्यादा होती है तो एलक्टाउन अफेनिटी होने के कारण क्या होगा क्यों बॉंड इतनी जल्दी ब्रेक नहीं होगा और अगर रियक्शन होगी तो बड़ी वाइलेंट होगी बात आप समझ पा रहे हैं उमीद है आपको चीज़े समझ में आ रही होंगी तो यह स्वार्ट रिक्शन से क्या हो जाएगा कि फ्लोरो इलकेन को हम इसली प्राप कर सकते हैं वह भी सिंपल साही मेथड यह भी तरीके का हालोजल एक्शन मेथट है आए देखते हैं जैसे आपके पास कोई और एक्स है अब यहां पर आप क्या करिए और आप यहां पर एजी एफ ले लिजिए तो भी रिक्शन क्या हो जाएगी एजी एक्स बाहर हो जाएगा और आर एफ यह अड़ हो जाएगा तो यह क्या होगा हमारे पास फ्लोरो एलकेन हो गया कि लिए और सिर्वर है राइड आपका बहांन कर जाएगा आप एजी एक तोर पर इसके अलावा आप यह भी ले सकते हैं कि एफ टू ले सकते हैं कि लिए और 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 हाँ एक कंपाउंड और भी आप ले सकते हैं एस बी एफ थे किलियर तो आप जब यह कंपाउंड लेंगे तब भी क्या हो जाएगा फ्लोरो एलकेन का निर्माण हो जाएगा किलियर जैसे एक्जाम्पल के तौर पर हम देखें कि मारे पास है याद रहेए यहांपर कि एक्स के तौर पर यहां पर क्या होना चाहिए तो क्लौरीण जैसे यहांपर हमारे पास प्लूरो एथेन है अब इसकी आप एजी एफ से अफिरिया करा दीजिए एक्षन कराने पर क्या हो जाएगा CS3 CS2 और F इसके साथ एड हो जाएगा और प्लस का AGCL बाहर हो जाएगा और यह आपका प्राप्ट हो गया फ्लोरो एथेन क्या प्राप्ट हो गया फ्लोरो एथेन जैसे आपको अभी एक और रियक्षन दे दी जाए CS3 CS2 CS3 CS2 BR और इसकी रियक्षन आपको हजी टू से करा दी जाए तो आप इसमें क्या अगरी है यहां पर लगा दीजिए सिंपल सी रियक्षन आगे हो जाएगी तो क्या कंवर्ट होके हमको प्राप्ट होगा उच्छिस प्रकार 2 CS3 CS2 और क्या हो जाएगा यह CL प्लस HG2 BR2 देखें सॉरी सॉरी क्या प्राप्ट होगा HG2 F2 तो यहां पर हमको क्या प्राप्ट हो जाएगा यहां पर फ्लूरो इथेन यहां पर विवराप्ट होगा है क्लियर उम्मीद है आपको यह रेक्षन समझ में आए होगी अब हम अपने अगले वीडियो में हैलो इलकिन प्रप्रप्रेशन में जितने भी मेठेड यूज हुए है इस से रिलिटेड जो भी अभी तक जही नी अगले वीडियो लेकर आएंगे तो आज के वीडियो में इतना ही तब तक किने अपना खास ख्याल रखें और हमको फीडबेक जरूर देते रहें कौन जो चीज आपको ना स्वज में आई हो वह आप उनको बताते रहेगा हम उसको अगले वीडियो में एक्स्प्रेंट कर दिया करेंगे तब आज के वीडियो में इतना ही है